बिहार की पॉलिटिक्स में चुनाव से पहले ही दो भाइयों के बीच में लड़ाई का दौर चल रहा है। तेज प्रताप और तेजस्वी यादव के बीच घमासान चल रहा है और इसी पर जब बीजेपी नेता सुशील मोदी से पूछा गया तो उन्होंने सारे ही वंशवादी पार्टियों को निशाना बनाते हुए मीडिया से बात की और यहाँ पर तेज प्रताप यादव को लालू यादव की छवि भी बताया। आइए सुनाते हैं आपको कि सुशील मोदी ने यहाँ पर क्या-क्या बातें की।
कोई भी उनका कहना नहीं कुछ।
कोई प्रतिक्रिया
देखिए, जो वंशवादी पार्टियां हैं और जहां पर सत्ता के दो दो दावेदार हैं, जहां वारिस एक से ज़्यादा, वहां सत्ता संघर्ष को रोक नहीं सकता है। चाहे आप ओम प्रकाश चौटाला के परिवार को देख लीजिए, अजय चौटाला, अभय चौटाला, फिर उनके पोते, वहाँ भी सत्ता संघर्ष चल रहा है। डीएमके के अंदर देख लीजिए, कुमार स्वामी की पार्टी को देख लीजिए। तो जिन लोगों ने एक से ज़्यादा संतानें पैदा कर दिया, तो उन संतानों के बीच में वारिस की जो लड़ाई है, कौन होगा असली वारिस, ये सत्ता संघर्ष तो होना ही था। तो ये कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है। और देखिए, जो सबसे बड़ी बात है कि जब तेज प्रताप यादव ने डाइवोर्स का मुकदमा दायर कर रखा है, तो वैसी स्थिति में उसके ससुर को टिकट देने का मतलब है जले पर नमक छिड़कना, आ बैल मुझे मार। यानी जो लड़का पिछले 8 महीने से घर नहीं गया है, माँ से मिलने तक नहीं गया, और उसके ससुर को आपने टिकट देकर आप उसको जलील करने का काम कर रहे हैं। और ये लड़ाई केवल ये सत्ता संघर्ष जो चल रहा है जनता दल, ये राष्ट्रीय जनता दल के भीतर, ये तो होना ही था। ये कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है। इतिहास इस बात का गवाह है कि औरंगजेब के ज़माने से आज तक, और पाकिस्तान में तो अब आए दिन देखते हैं। तो इसलिए जो दोनों भाइयों का जो विवाद है, ये थमने वाला नहीं, ये ख़त्म नहीं होने वाला है। भले ये तेज प्रताप को पार्टी से निकाल दें, क्योंकि बड़ा भाई था और वो तो लालू की भाषा में भाषण करता है, लालू की शैली में बोलता है, और जो राजद के मतदाता हैं वो तेज प्रताप से प्रभावित है, क्योंकि उनको तेज प्रताप में वो लालू की छवि को देखते हैं। इसलिए जो करेंगे वो भुगतेंगे। अब उनके पार्टी का अंदरूनी मामला है, बेचारे सारे नेता चुप हैं। शिवानंद तिवारी को बोलना चाहिए, उनके प्रवक्ताओं को बोलना, सारे लोग चुप्पी साधे हुए हैं। लेकिन ये तूफान थमने वाला नहीं है। भले ही एक बार ऊपर से कुछ दिनों के लिए थम भी जाए, तो ये तूफान थमने वाला नहीं है। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस जहाँ एक ही वारिस है, वहाँ कोई संघर्ष नहीं है, क्योंकि फारूक अब्दुल्ला की जो लड़के हैं, उमर अब्दुल्ला, एक ही संतान है। तो जहाँ एक से ज़्यादा संतानें हैं, वारिस कौन होगा, वसीयत कौन संभालेगा, वहाँ पर सत्ता संघर्ष जो है ये बहुत अवश्यंभावी है और इसका परिणाम राष्ट्रीय जनता दल को इस चुनाव में भुगतना पड़ेगा।
कांग्रेस के मैनिफेस्टो को सर क्या सर, कांग्रेस के मैनिफेस्टो को
सुशील मोदी के इस बयान के बाद अब क्या इन दोनों भाइयों के बीच की लड़ाई खत्म होगी या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।